बिजली के एग्रीकल्चर कनेक्शन को फर्जी तरीके से ट्रांसफर कराने को लेकर सौंपा ज्ञापन। धौलपुर जिले के सैंपऊ तहसील के निधेरा कला के गांव रामसिंहपुरा निवासी जगदीश पुत्र मूलाराम ने धौलपुर एक्सीएन से मिलकर एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें प्रार्थी ने बताया कि मेरे पिता स्वर्गीय मूलाराम के नाम से बिजली का एग्रीकल्चर कनेक्शन है। हम मूलाराम के दो पुत्र हैं, मैं स्वयं जगदीश और छोटा भाई मुकेश है। हम दोनों ही स्वर्गीय मूलाराम के असली वारिस हैं, लेकिन मेरे पिता के कृषि कनेक्शन को फर्जी तरीके से मुरारी पुत्र रामचरण गांव रामसिंह का पुरा निधेरा कला द्वारा अपने नाम ट्रांसफर करवा रहा है। मुरारी ने मेरे घर आकर मेरी पत्नी को गुमराह करके मेरी अनुपस्थिति में हम दोनों भाइयों के आधार कार्ड ले जाकर फर्जी तरीके से स्टाम्प व अन्य कागजात तैयार करवा लिए हैं और फर्जी तरीके से हमारे कृषि कनेक्शन को ट्रांसफर करवा रहा है। प्रार्थी जगदीश ने एक्सीएन से मिलकर मुरारी के विरुद्ध कार्यवाही और कृषि कनेक्शन के ट्रांसफर को रोकने की गुहार लगाई है। फर्जी कागजों के आधार पर बिजली विभाग के अधिकारियों को गुमराह करके फर्जी तरीके से कनेक्शन ट्रांसफर करवाने वाले ऐसे व्यक्तियों के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई आवश्यक है, क्योंकि यदि ऐसे फर्जी व्यक्ति अपने उद्देश्य में सफल होते हैं तो फर्जी काम करने के लिए इनके हौसले बुलंद होते हैं। Rajasthan संस्कृत शिक्षा विभागीय शिक्षक संघ ने की शास्त्री महाविद्यालय खुलवाने की मांग। Rajasthan संस्कृत शिक्षा विभागीय शिक्षक संघ के पदाधिकारी गणों ने बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा को ज्ञापन दिया, जिसमें शास्त्री महाविद्यालय खुलवाने की मांग की गई। ज्ञापन में बताया गया कि जिले का एकमात्र शास्त्रीय महाविद्यालय सरमथुरा में स्थित है, जो कि जिला मुख्यालय से करीब सत्तर किलोमीटर दूर स्थित है। साथ ही जिले के अन्य क्षेत्रों जैसे राजाखेड़ा, सैंपऊ, बाड़ी, बसेड़ी के वरिष्ठ उपाध्याय उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए लंबी दूरी तय करनी पड़ती है, जिससे कि छात्र छात्राओं को नियमित उच्च शिक्षा प्राप्त करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसका दुष्प्रभाव वरिष्ठ उपाध्याय उत्तीर्ण कर संस्कृत शिक्षा प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों पर पड़ रहा है, जिससे कि विद्यार्थियों का संस्कृत उच्च शिक्षा से मोहभंग हो रहा है और सामान्य शिक्षा की ओर अपना रुख कर रहे हैं। Rajasthan संस्कृत शिक्षा विभागीय शिक्षक संघ के संभागीय अध्यक्ष मनोज राजावत जी और धौलपुर जिला अध्यक्ष राजू परमार जी ने बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा को इस समस्या से अवगत कराया। बाड़ी विधायक ने भी नवीन शास्त्री महाविद्यालय खुलवाने का संगठन के पदाधिकारियों को आश्वासन दिया। साथ में जिला कोषाध्यक्ष भगवान दास मीणा, विवेक परमार, शिव कुमार पचौरी आदि संगठन के पदाधिकारी उपस्थित रहे। आज विधायक कार्यालय पर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन की मीटिंग रखी गई, जिसमें संगठन के मुद्दों पर चर्चा की गई एवं एनएसयूआई की रीति नीति को जन जन तक पहुंचाने के लिए विचार विमर्श किए गए और जिसमें विधायक कार्यालय पर एनएसयूआई टीम का गठन छात्राओं के द्वारा किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि पंकज तिवारी रहे हों। विशिष्ट अतिथि एनएसयूआई बाड़ी प्रभारी अजय मीणा ब्लॉक अध्यक्ष आर्यन राय ने अध्यक्षता की। आज की मीटिंग में कन्या महाविद्यालय की टीम का गठन किया गया, जिसमें सभी छात्राओं की सर्वसम्मति से इकाई अध्यक्ष के रूप में आशीष शिवहरे को बनाया गया एवं चार उपाध्यक्ष प्रियंका कुशवाहा, गुलशन, सोनम तन्वीकर एवं महासचिव पद हेतु ऋतुल परमार, उमा गुजर, इल्मा शेफी, अर्चना कुशवाहा, रवीना जाटव, संगीता मीणा एवं सहसचिव पद हेतु सुरभि कुशवाहा, दुर्गेश कुशवाहा, वेदिका अग्रवाल, सोनम इटली और मीडिया प्रभारी सानिया सेफी, प्रियंका कुशवाहा को किया और सबको अपनी जिम्मेदारी का कार्यभार सौंपा गया, जिसमें इकाई अध्यक्ष आशीष शिवहरे ने कहा कि मुझे भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन के द्वारा अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है और मैं अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं निष्ठा और ईमानदारी के साथ कार्य करूंगी और समस्त छात्राओं के हितों को ध्यान में रखते हुए कार्य करूंगी। अतः राजकीय कन्या महाविद्यालय में पानी, बिजली, व्याख्याता, नवनिर्मित भवन के लिए उच्च अधिकारियों व राजनीतिक लोगों से अपील करूंगा जल्द ही सभी समस्याओं का समाधान करें। आर्यन राय ब्लॉक अध्यक्ष, अजय मीना एनएसयूआई प्रभारी, आशीष शिवहरे इकाई अध्यक्ष कन्या महाविद्यालय बारी, हर्ष अजर ब्लॉक उपाध्यक्ष। राजाखेड़ा में नए कोतवाल गंगा सहाय मीणा ने संभाला पदभार। राजाखेड़ा थाने में रिक्त पड़े कोतवाल के पद पर सीआई गंगा सहाय मीणा ने तारीख 16 नवंबर 2022 की शाम को राजाखेड़ा थाने का पदभार संभाल लिया है। गौरतलब है कि 12 अगस्त 2022 से सीआई अजय सिंह मीणा के जाने के बाद थाने में स्थान रिक्त था, जब वहां 15 अगस्त को भी एएसआई राम सिंह के द्वारा झंडा फहराया गया था। इसके बाद में एसआई सोहन सिंह गुजर को लगाया गया था। अब तीन महीने के अंतराल के बाद सीआई गंगा सहाय मीणा को राजाखेड़ा में लगाया गया है। गंगा सहाय मीणा ने बताया कि पहली प्राथमिकता जनता को राहत दिलाने की, क्राइम पर अंकुश लगाने की रहेगी तथा अपराधियों के धरपकड़ अभियान के निरंतर जारी रखा जाएगा एवं क्राइम को रोकने में जनता का सहयोग भी पुलिस के साथ जरूरी है। पुलिस और पब्लिक एक दूसरे के पूरक होते हैं। मेरा प्रयास रहेगा क्षेत्र में शांति बनी रहे। राजाखेड़ा से बुद्धि सिंह उदेनिया की रिपोर्ट। बाड़ी नगर पालिका क्षेत्र चलाए जा रहे इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना का गुरुवार को नगर पालिका की जांच समिति ने निरीक्षण किया। चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह ने बताया कि शहर की परशुराम धर्मशाला से पुष्पेंद्र सिंह के मकान तक एवं राणा खां से तुलसीवन रोड तक दोनों साइड पर कुल डेढ़ सौ श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराया गया है, जिसमें निरीक्षण के दौरान श्रमिकों की उपस्थिति ली तो दोनों साइडों पर एक सौ उनतीस श्रमिक उपस्थित रहे। इसके उपरांत शहर में संचालित इंदिरा रसोइयों का निरीक्षण किया। सरमथुरा रोड एवं बसेड़ी रोड पर संचालित इंदिरा रसोइयों में खाने की गुणवत्ता को खाकर जांचा, परखा और खाने वाले लोगों से खाने के बारे में जानकारी ली। इसके उपरांत शहर के महाराणा प्रताप स्टेडियम में बने पार्क का निरीक्षण किया और पार्क में लगे झूलों को देखा और अन्य आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह, वाइस चेयरमैन अहमद जमा खां, वरिष्ठ पार्षद ओमवीर सिंह चौधरी, तपेश बिधूड़ी सहित अन्य कार्मिक मौजूद रहे।
बघेल समाज ने की लोक माता अहिल्याबाई होलकर बोर्ड बनाने की मांग। अखिल भारतीय युवा गडरिया पाल बघेल धनगर महासभा धौलपुर द्वारा जिला अध्यक्ष सुरेश बघेल लटूरी के नेतृत्व में अतिरिक्त जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम ज्ञापन दिया, जिसमें पाल बघेल, गडरिया, धनगर, गाडरी, ग्वाला, घोसी होलकर, रेवारी, देवासी सहित अन्य नामों से जाने जाने वाला गडरिया बघेल समाज ने लोकमाता अहिल्याबाई होलकर बोर्ड बनाने की मांग की गई है। ज्ञापन में कहा गया है कि अहिल्याबाई होलकर ने अपने शासनकाल में हमेशा समाज के सभी वर्गों की भलाई के लिए कार्य किया है। अहिल्याबाई ने अपने राज्य की सीमाओं के बाहर भारत भर के प्रसिद्ध तीर्थों और स्थानों में मंदिर बनवाए, घाट बनवाए, कुओं और बावड़ियों का निर्माण किया, मार्ग बनवाए, सुधरवाए, जिसके लिए पूरा भारतवर्ष उन्हें हमेशा याद करता रहेगा। समाज के कई पिछड़े और गरीब वर्गों के लिए ऐसे विकास बोर्ड बनाए जा चुके हैं। हमारी समाज भी काफी गरीब और पिछड़े समाज में आता है, जिसकी जनसंख्या Rajasthan में भारी मात्रा में है, इसलिए गडरिया गाडरी पाल बघेल धनगर समाज का भी बोर्ड लोकमाता अहिल्याबाई होलकर के नाम से बनवाया जाए। ज्ञापन देने वालों में युवा जिला अध्यक्ष सुरेश बघेल लटूरी, युवा जिला महामंत्री मवासी राम बघेल, धर्मेंद्र बघेल, संजय बघेल, पुष्पेंद्र बघेल, सत्येंद्र पाल, विक्रम बघेल, शिव सिंह, शेर सिंह बघेल, सोनू सत्येंद्र बघेल, केशव बघेल, दीपक बघेल, हरिचंद पाल आदि उपस्थित रहे। खुर्द विद्यालय में बच्चों का किया स्वास्थ्य परीक्षण। धौलपुर में राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय खुर्द में छात्र छात्राओं का स्वास्थ्य परीक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस आयोजन में विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों का जन्म के समय दोष जैसे कटा हुआ होठ, तालू, फुट डाउन सिंड्रोम, मोतियाबिंद, विटामिन ए की कमी से होने वाले रतौंधी, विटामिन डी की कमी से कलाई का चौड़ा होना एवं पैरों का टेढ़ापन, दांतों की अव्यवस्था, बाल कुष्ठ रोग, अस्थमा और रिएक्टिव एयरवेज डिजीज, हृदय रोग, क्षय रोग, किशोरावस्था की समस्या जैसे रोगों का जांच किया गया। पीएचसी गोपालपुरा की जांच टीम के नेतृत्व में विद्यालय के बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण किया गया। जांच दल प्रभारी सुमन कुमारी ने बताया कि विद्यालय में स्वास्थ्य परीक्षण के पश्चात प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र गोपालपुरा पर निःशुल्क इलाज किया जाएगा और अन्य कोई गंभीर रूप से बीमारियों के लिए उसे जिला स्तर पर फिर राज्य स्तर पर भेजने का कार्य किया जाएगा। इस मौके पर प्रधानाध्यापक लोकेंद्र कुमार ने बताया कि इससे कई बच्चे लाभान्वित भी हुए हैं। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए विद्यालय के शिक्षक शिक्षिकाओं ने भी स्वास्थ्य टीम का सहयोग किया। इस मौके पर अनिल कुमार, नेहा पाठक, पवन कुमार, प्राची सहित अन्य अध्यापक मौजूद रहे। धौलपुर में SP धर्मेंद्र सिंह ने तबादला सूची जारी करते हुए पुलिस महकमे में बड़ा फेरबदल किया है। तबादला सूची में राजाखेड़ा थाना प्रभारी sub inspector Sohan Singh housing board चौकी प्रभारी लगाया गया है।
SP द्वारा जारी किए गए आदेश में हाउसिंग बोर्ड चौकी प्रभारी एएसआई मोहन सिंह चौकी प्रभारी लगाए गए हैं। तबादला सूची में जारगा चौकी प्रभारी एएसआई श्याम सुंदर को टाउन चौकी प्रभारी बाड़ी लगाया गया है। गुरुवार को जारी हुई तबादला सूची में पहले में किए गए पांच तबादले निरस्त किए गए हैं। तबादला सूची में हेड कांस्टेबल सूरज सिंह को पुलिस लाइन से गढ़ी जाफर, रामनिवास को नादनपुर के पुलिस लाइन और प्रदीप कुमार को पुलिस लाइन से बाड़ी थाने पर लगाया गया है। नई तबादला सूची में पूर्व में किए गए तबादलों में एएसआई विष्णु दत्त का तबादला पुलिस लाइन से बाड़ी और एएसआई राजेश सिंह का तबादला पुलिस लाइन से रेल चौकी किया गया था। गुरुवार को निरस्त कर दिया गया है। इसके अलावा हेड कांस्टेबल कृष्ण मुरारी का तबादला राजाखेड़ा से बसई डांग, राजेश कुमार का तबादला बसई डांग से राजाखेड़ा और हुकुम सिंह का ट्रांसफर सदर थाने से गढ़ी जाफर किया गया था, जिसे नई तबादला सूची में निरस्त कर दिया गया है। Rajasthan में चंबलाचल की पवित्र पावन धरती धौलपुर से उठा जनाक्रोश, गहलोत सरकार के ताबूत की आखिरी कील बनेगा पोसवाल। धौलपुर Rajasthan की जन विरोधी भ्रष्टाचार में लिप्त अंतरकलह से जूझती हुई गहलोत सरकार के खिलाफ प्रदेश नेतृत्व के निर्देशानुसार आयोजित की जाने वाली जन आक्रोश यात्रा की तैयारी के लिए जन आक्रोश यात्रा सह जिला प्रभारी जयवीर पोसवाल ने विधानसभा क्षेत्र राजाखेड़ा के लगभग आधा दर्जन गांवों में जनसंपर्क कर चौपाल कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों की जन भावनाओं को समझते हुए जन आक्रोश यात्रा का रोड मैप तैयार किया। यात्रा के स्वागत स्थान, यात्रा का मार्ग और सभा स्थलों की रूपरेखा बनाई। जनसंपर्क के दौरान बोलते हुए पोसवाल ने कहा कि भाजपा की यह जन आक्रोश यात्रा गहलोत सरकार को उखाड़ फेंकने का शंखवाद होगा, क्योंकि इस सरकार के चार वर्ष में त्रस्त आमजन त्राहिमाम कर रहा है। इस अवसर पर पंचायत समिति सदस्य प्रत्याशी हेम सिंह कुशवाहा, विजेंद्र सिंह पोसवाल, कल्ली गुजर, प्रेम मंडल अध्यक्ष भाजयुमो सुरदीप कुशवाहा, वीरेंद्र सिंह, हरि सिंह कुशवाहा, जितेंद्र सिंह, पवन कुमार, हेमंत सिंह, देशराज पोसवाल आज ग्रामीण मौजूद रहे। पुलिस अधीक्षक ने किया एकीकृत शिक्षक के राज्य स्तरीय शैक्षिक सम्मेलन पोस्टर का विमोचन। धौलपुर में Rajasthan शिक्षक संघ एकीकृत का राज्य स्तरीय शैक्षिक सम्मेलन धौलपुर में 25 नवंबर को आयोजित होगा, जिसमें प्रदेश के सभी जिलों से शिक्षक और पदाधिकारी सम्मेलन में सहभागिता निभाएंगे। इसी क्रम में जिला पुलिस अधीक्षक धौलपुर धर्मेंद्र सिंह ने राज्य स्तरीय शैक्षिक सम्मेलन के पोस्टर का विमोचन किया। उन्होंने इस अवसर पर कहा कि मैं सफल आयोजन की अग्रिम बधाई देता हूँ। शिक्षक संघ एकीकृत के प्रदेश संगठन महामंत्री चंद्रभान चौधरी, प्रदेश उपाध्यक्ष राकेश कुमार प्रजापति, गंगाराम गुजर, जिला अध्यक्ष भगवान सिंह मीना ने पुलिस अधीक्षक को सम्मेलन का आमंत्रण पत्र दिया। इस अवसर पर एकीकृत शिक्षक संघ व महासंघ के पदाधिकारियों में रूप सिंह, गोपाल यादव, योगेश पांडे, नरेंद्र यादव सहित अन्य उपस्थित रहे।
कृषि विभाग की तरफ से तारबंदी योजना में तारबंदी कराने के लिए किसानों के लिए सुनहरा अवसर। तारबंदी के लिए आवेदन कर उठाएं अड़तालीस हजार रुपए का लाभ। नीलगाय आवारा पशुओं द्वारा फसलों को होने वाले नुकसान को रोकने के लिए कृषि विभाग द्वारा किसानों के खेतों पर तारबंदी का कार्य करवाया जाना है। व्यक्तिगत या दो या दो से अधिक कृषक के पास न्यूनतम एक दशमलव पाँच हेक्टेयर भूमि एक ही स्थान पर होना आवश्यक है। प्रति कृषक 400 रनिंग मीटर की सीमा तक अनुदान देय होगा। प्रति कृषक को सामान्य श्रेणी में अधिकतम चालीस हजार या लागत का 50 प्रतिशत व लघु सीमांत श्रेणी कृषकों को अधिकतम अड़तालीस हजार या लागत का 60 प्रतिशत अनुदान देय होगा। 400 रनिंग मीटर से कम तारबंदी होने पर प्रति कृषक को प्रोराटा बेसिस पर अनुदान देय है। कृषकों द्वारा ऑनलाइन आवेदन के लिए जन आधार कार्ड, जमाबंदी, नक्शा ट्रेस को लेकर नजदीकी ई मित्र द्वारा राज किसान साथी पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कृषि विभाग से प्रशासनिक स्वीकृति के बाद तारबंदी का कार्य किया जाना है। फिर कार्य पूर्ण करवाने के बाद अनुदान कृषक को जारी कर दिया जाएगा। तारबंदी योजना की अधिक जानकारी के लिए नजदीकी कृषि कार्यालय में संपर्क करें। धौलपुर के गांव मोरोली चौकी का पुरा में जाकर वरिष्ठ कांग्रेसी नेत्री शालिनी शर्मा ने किए श्री हीरामन बाबा के मंदिर में दर्शन एवं प्रसादी ग्रहण की तथा सभी ग्रामवासियों से उनके क्षेत्र की समस्याओं को जाना और उन्हें आश्वासन दिया कि जो उनके लायक काम है उनके स्तर से समाधान हो सकते हैं, उनको वह पूर्ण करने के लिए सदैव उनके साथ खड़ी हैं, क्योंकि धौलपुर विधानसभा क्षेत्र उनका परिवार है और परिवार के साथ हर व्यक्ति को हर कदम कंधे से कंधा मिलाकर सुख दुख में साथ रहना चाहिए। साथ ही साथ ग्रामवासियों से उन्होंने विशेष आग्रह किया कि बच्चियों को पढ़ाएं और उन्हें आगे बढ़ने का पूरा मौका दें। इस मौके पर रामधन गुजर, रामलखन गुजर, श्रीपद गुजर, देवा उर्फ देवेंद्र, सतवीर, मनीष, पवन, दीपेंद्र गुजर, मुन्ना खान, नयापुरा वाले जितेंद्र, हुकुम सिंह तहसीलदार, रघु भैया, दीपू भैया, सीताराम, हुकुम सिंह, राजेंद्र सिंह, भूपेंद्र सिंह, दयाराम, पवन गुजर बहुत बड़ी संख्या में आदि लोग उपस्थित रहे। रानीखेड़ा इलाके में जल सप्लाई के लिए दो टंकी बनी है, फिर भी नहीं मिल रहा पानी। आमजन पीने के पानी के लिए तरस रहे हैं। सरानीखेड़ा में दो पानी की टंकी बनी हुई है, पर दोनों टंकियों से पानी सप्लाई नहीं हो रहा है। गांव वालों का कहना है कि महीने में एक बार आता है, कभी कभार तो वो भी नहीं आता है। गांव वालों ने कर्मचारियों से कहा, पर उन्होंने कहा कि अगर आप शिकायत करेंगे तो फिर महीने में भी नहीं आएगा। बड़े अधिकारियों को फोन लगाएं तो फोन नहीं उठाते हैं। ये सिलसिला दो साल से चला आ रहा है। गांव वाले जाएं तो जाएं कहां। दोनों टंकियों से करीबन दो दर्जन से ज्यादा गांव जुड़े हुए हैं। गांव वालों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि लगभग दो से तीन वर्ष पूर्व इस परियोजना के प्रोजेक्ट मैनेजर श्री शशि भूषण सिंह द्वारा भली प्रकार जल सप्लाई का कार्य किया गया था। क्षेत्र के लोगों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती। अतः सभी ग्रामीण चाहते हैं कि शशि भूषण जैसे प्रोजेक्ट मैनेजर के द्वारा लगाया जाना चाहिए, क्योंकि शशि भूषण जमीन और जनता से जुड़े हुए अधिकारी थे, जिन्होंने जल सप्लाई में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं आने दी।
मैं राजवीर सिंह मौर्य सरानी खेड़ा से हूँ। गाँव मेरा खेड़ा है। हमारे यहाँ पर लगभग दो टंकियाँ बनी हुई हैं। दोनों टंकियों में इस वक्त पानी नहीं है और पानी की पेयजल पीने के लिए पानी की बहुत समस्या हो रही है। और पहले तो रोज़ाना पानी आता था, लेकिन अब तो आठ दिन में, दस दिन में कैसा भी पानी नहीं आ रहा है। पाँच छः महीना से पानी नहीं आ रहा है।
हाँ क्या परेशानी है आपको?
यहाँ दो दो टंकी लगी हुई है, पानी एक दिन भी नहीं मिलता है। जैसे ऐसे टंकी खड़ी कर दी है कि खेत में बिजूका कर दिया गया खड़ा।
अच्छा।
पानी मिलता नहीं है। शिकायत करो सब कर्मचारियों से तो वो लोग कहते हैं, क्या कहते हैं कि तुम क्या हमारे नेता हैं कि क्या है। पानी आता आता है, नहीं आता है, कभी भी छोड़ दे कि या ना छोड़े। दो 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 तीन तीन महीने हो जाते हैं, पानी आता है आता है, नहीं आता है।
आप कहाँ
अब तो एक नल का कनेक्शन भी था, वो भी काट दिया है।
आपका नाम?
मेरा नाम बंटू, सराने खेड़ा।
कहाँ के रहने वाले हो?
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, अब आपके शहर धौलपुर में रोटो इलेक्ट्रिक्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के electric e bike, e scooty, e loader आ गया है। हमारा पता बालाजी मोटर्स, राजाखेड़ा रोड पर, तंगावली मोड़, धौलपुर। इंक्वायरी नंबर आठ दो शून्य नौ नौ सात सात छह दो एक। निवेदक सतीश दुबे। एक बार सेवा का मौका जरूर दें। Note, Roto electrics private limited company की बाड़ी, बसेड़ी, सरमथुरा, सैंपऊ, राजाखेड़ा, मनियां, मरैना, बसईनवाब, कंचनपुर आदि जगहों पर डीलरशिप के लिए आप हमसे संपर्क करें। सतीश दुबे, कॉन्टैक्ट नंबर नौ छह एक शून्य शून्य सात नौ आठ सात नौ।
राम राम किशन भैया।
राम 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 भैया आओ।
यो बताओ कि अब खाद बीज कहाँ ते लें यार?
अरे यार जब अपनो दुबे खाद बीज भंडार खुलेगा हुआ है तो कितने अंत ते क्यों लेंगे? वहाँ बढ़िया तो रेट मिल रही है और सब कंपनी की वैरायटी मिल रही है और भरोसेमंद आदमी है। राजाखेड़ा रोड पे ते जो तगावली मोड़ होता है कि नहीं, वहीं दुबे खाद बीज भंडार खुलेगा हुआ है। तो अब की भैया हम तो दुबे खाद बीज भंडार पे ही ले रहे हैं, तू बता।
पर वो तो सब ठीक है यार, पर दुकान तो नहीं है यार भैया।
ये बात तो बिल्कुल तेरी सही है कि दुकान तो नहीं है, पर तो यूं पता होनी चाहिए कि बिन के मोड़े ने कृषि विषय में ही तो पढ़ाई लिखाई करी है और बनवारी बोरे मनीराम के पुरावाई ने कोई एक मोड़ा कृषि विभाग में ही सरकारी नौकर होएगा वो है और बिनको मोड़ा एक खाद बीज की कंपनी में बड़ी पोस्ट पे लगो है। तो मैं कहवो तो जी है कि बिने दूसरे ते ज्यादा खेती बाड़ी के बारे में, आधुनिक खेती के बारे में ज्यादा जानकारी है।
ठीक है भैया, तो अब हम वहीं ते लेंगे और अब की तो दुबे खाद बीज भंडार पे ही चलेंगे।
ठीक है भैया, बिल्कुल संग ही चलेंगे।
दुबे खाद बीज भंडार, राजाखेड़ा रोड, तगावली मोड़, धौलपुर। सतीश दुबे, मनीराम का पूरा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ छः एक शून्य शून्य सात नौ आठ सात नौ पे।